अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम लोग डिस्कस करेंगे basic forces of nature को। तो इसको समझने के लिए चलते हैं राइटिंग बोर्ड की तरफ। हाँ जी बच्चों, बेसिकली हमारे पास होती हैं पांच फोर्सेस होती हैं हमारी नेचर के अंदर। हमारे पास पहले नंबर पे है ग्रेविटेशनल फोर्स, दूसरे नंबर पे मैग्नेटिक फोर्स, तीसरे नंबर पे है इलेक्ट्रिक फोर्स, चौथे नंबर पे वीक न्यूक्लियर फोर्स और पांचवें नंबर पे strong nuclear force. Gravitational force जो है वो बेसिकली हमारे पास तमाम ऑब्जेक्ट्स को ज़मीन अपने सेंटर की तरफ अट्रैक्ट करती है, ये ग्रेविटेशनल फोर्स है। या जितने भी हेवनली प्लैनेट्स हैं तमाम ऑब्जेक्ट्स को जो है वो अपने सेंटर की तरफ जो है वो पुल करते हैं, ये ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से है। मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेट जो है या जो मैग्नेटिक फील्ड है करंट से प्रोड्यूस होने वाला, वो भी हमारे पास चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगाता है। इलेक्ट्रिक फोर्स, इलेक्ट्रिक फील्ड भी जो है वो भी चार्ज पार्टिकल पर फोर्स लगाता है। इसी तरह से न्यूक्लियर के अंदर वीक और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्सेस जो है ये भी एग्जिस्ट करती हैं। अब ये जो पांच फोर्सेस हैं इन पर जब रिसर्च की गई तो काफ़ी सारे फीचर जिन फोर्सेस में कॉमन है तो उनको आपस में मर्ज कर दिया गया। और ये कैसे मर्ज किया गया, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो जिस तरह से मैंने पहले आपको बताया कि बेसिकली जो है वो पांच फोर्सेस होती हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स जो है, और इसके बाद मैग्नेटिक फोर्स जो है, इसके बाद है इलेक्ट्रिक फोर्स, इसके बाद है वीक न्यूक्लियर फोर्स, इसके बाद है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। अब ये देखें इनिशियली जो है दो साइंटिस्ट थे, फिराडे और मैक्सवेल। फिराडे और मैक्सवेल जो है इन्होंने रिसर्च की मैग्नेटिक फोर्स और इलेक्ट्रिक फोर्स पे, और ये प्रूव किया कि जब भी किसी कंडक्टर में से करंट फ्लो करता है तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, यानी कि changing electric flux magnetic field produce करता है और चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, यानी कि दोनों का आपस में इंटरेक्शन है। तो फिराडे और मैक्सवेल ने जो है इन दो फोर्सेस को मर्ज किया और इस तरह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस जो है इनका नाम दिया, यानी कि मैग्नेटिक फोर्सेस और इलेक्ट्रिक फोर्सेस को मर्ज करके इन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस का नाम दिया। और सौ साल के बाद इन इन दो फोर्सेस की यूनिफिकेशन के बाद हमारे पास पाकिस्तानी एक साइंटिस्ट था डॉक्टर अब्दुल सलाम, और उसके साथ दो साइंटिस्ट थे विनबर्ग और ग्लैसो। तो हमारे पास डॉक्टर अब्दुल सलाम ये पाकिस्तानी साइंटिस्ट, इन यानी कि दो फोर्सेस की यूनिफिकेशन के हंड्रेड ईयर्स के बाद पाकिस्तानी साइंटिस्ट अब डॉक्टर अब्दुल सलाम और ग्लैशो और विनबर्ग, ये तीन साइंटिस्ट थे, इन्होंने मिलकर नोबेल प्राइज़ भी इनको इसकी डिस्कवरी पे मिला। इन दोनों ने, इन तीनों ने मिलकर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और वीक न्यूक्लियर फोर्सेस इनमें कॉमन फीचर जो है वो उस फीचर की बेसिस पे इन दो फोर्सेस को मर्ज किया और इसको इलेक्ट्रो वीक फोर्स का नाम दिया गया। और फर्दर ये एक्सपेक्टेड है फ्यूचर के अंदर कि ये जो इलेक्ट्रो वीक फोर्सेस और ये जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है कि इनको सिमिलर फीचर की बेस पर मर्ज करके इलेक्ट्रो न्यूक्लियर फोर्स का नाम दे दिया जाएगा। तो ये हमारे पास फर्दर एक्सपेक्टेड है कि ये जो दो फोर्सेज हैं इलेक्ट्रो वीक फोर्स और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, इनको ग्रैंड एक थ्योरी बनाई जाएगी जिसमें इलेक्ट्रो न्यूक्लियर फोर्स का नाम दे दिया जाएगा। तो ये बहरहाल यूनिफाइड इलेक्ट्रो न्यूक्लियर फोर्स जो है वो इन तमाम फोर्सेस में कॉमन फीचर की बेसिस पे जो है वो पॉसिबिलिटी है कि इनको आपस में मर्ज कर दिया जाएगा। तो ये हमारे पास बेसिक फोर्सेस और फिर वो किस तरह से मर्ज होकर नई हमारे पास उनकी यूनिफाइड फॉर्म बनती है, तो इन तमाम को हम लोगों ने डिस्कस किया। तो ये इतना ही काफ़ी है। बहुत शुक्रिया बच्चों।